बुखार खांसी वगेरा होते हैं तब यह देते हैं अब सबसे पहले इसको वालना है और यहां पर है आलू और यह है फूल गोबी हलो नमस्ते विल्कम बैक चुम यूटूब चैनल मेरा नाम है शुश्मीता और आप सभी का स्वागत है दारजिलिंग की इन खुब सूरत पह बच्चे खेल रहे रैकेट और कोई कर रहे वाक वगेरा और मेरे साथ में आई यह वाबी और सारे जितने भी हमारे बच्चे है सब साथ में वह अपने डौगी को भी लेक्वाए यह है अर्जो यह ओंध है यह हमारे तीसी ग्राउंड है यह लड़का बहुत जदा गुल्चे खेलता है गुल्चे मतलब होता है चीटिंग तो यह बहुत चीटिंग करता है अब बच चुके है साथ तो अभी हम लोग घर जा रहे है क्योंकि हम लोग सुभी सुभी आ गए थे और बहुत जद लेट भी होगे और यह हमारे सारे बच्छे ग्यांग सुरजदेव प्रकट हो चुके है साथी में पूरे गाउं में भी धूपा चुकी है बस इसी एरिया पर रह रहे है क्योंकि यहां पर अभी पेड़ है इस वज़े से यहां पर अभी धूप नहीं आई है तो थोड़ी दे में यहां पर भी धूपा जाएगी बड़ा कता अज और बड़ा जारे वाकपर बज़े जानवकर जो यह वाले टीकारण है इस साइट के यह अभी बिलकुल हरा भरा है अभी इसकी कटिंग नहीं हुई है शायद इस साल नहीं होगा क्योंकि पिछले साल हुई थी यह है बन मारा मैंने पिछले एक वीडियो मे नहीं अदरे बी जब आलो का हाथ कटा था सा तो मैंने इसी का ही वह लेप लगाया था तो मुंझी किसी ने पूच्या भी था कि आपकी यह उता है तो हơn जी हमारे हहां पर होता है और इसको बनवारा वोलते है और जो यह सामने वाले पेड़े है इसंक rivalry इसमें बहुत यहां पर जा रहे हैं इसलिए मेरे भावी यह सब यहां पर बैठे हुए और सामने से आरे मेरे अंकल जो की डूठी जा रहे है अब हम पहुच चुके हैं अपनी दुकान और थक गए अच्छा यह वह बड़े परको दाना मंग रहे हैं खाने के लिए बड़े पपा की पीछ पीछे पीछे घूम रहा है और दात है न न भाव इसको इन दो बोले यह मेरे चटी फुच्ची जब सुबह में वाक पे जा रही थी ताब भी ममी बारी में थी और अब भी बारी में हैं ममी काम सक्के ना घर आते ही मुझे मिल गया है काम मुझे कनी है जो मम्मी ने वो लकड़ी नीचे उतारा है उस लकड़ी को नीचे लेके जाना है और फिर उसके बाद बनाना है ब्रेकफास्ट जो मम्मी ने दो बोरे लकड़ी भर दी है इसको मुझे यहां नीचे तक रखना है हाई गुड मॉर्निंग मने को तो अभी घर पे आईये मेरे बुआ मेरे दीदी और जीजु जीजु दीदी बुआ ढून के लेके आईये सिसनु और हमारे यहां पर इसको सिसनु बोलते है और उत्रा खंड में इसको कंडाली तो आज जीजु बनाएंगे इसकी सबजी साग मतला ग्रेवी ग्रेवी कुछ वह सकते तरी तरी जोल हमारे में जोल बोलते तो आज मैं दिखाऊंगी कि यह कैसे बनते क्योंकि मुझे तो आता नहीं है तो जीजु जब आप इसको बनाओं तो मुझे सिखाना ठीक और मेरे बुआ भी लेके आए बन मारा क्योंकि यह ग्यास की दावाई है मैंने पहले भी बताई थी तो मैं और मम्मी कर रहे है अब ब्रेगफास्ट और मैंने बनाया है पूरी रोटी सबजी और दीदी ने बनाए दो चटनीनी और मम्मी भी खा रही है कैसा बना है मम्मी और मेरे हैं ब्लक टी और ममी के वाइट ती तो आप करते हैं नास्ता और यहाँ पर आज का वेदर बहुत ही अच्छा हो रखा है कल तो धुन थी पर आज बहुत अच्छी धूब खिली हुई है और साथ में ममी लगे अपनी काम पे और ममी का काम है फूल का पॉर्ट बना रह यह जो फूल है यह मार्स अप्रेल में फूलेगा कुंची फूल हो पहमूला पहमूला मुझे नहीं पैदा कौन सा फ्लावर है यह तो मैं ब्रेकफास्ट करके और थोरी देर घर का काम करके अब मैं आई हूं बुआ के घर और जो सिसनू था उसको कैसे बनाते हैं रेसिपी सीखने के लिए इसको थोरी देर धूप पे सुखाया है और वो भी आटे पे डालके ऐसे तो उसकी उपर आटा डालके क्योंकि उसमें जितरी कीड़े वगेरा है वो सब निकल जाएंगे जिससे इस पर निकला हुआ है और इस पर गाउं की काका है वो देखना हास से ही इसक कि मानुशा ही ना इसका खेल थे आम इतागो ए ते वैरा इसलिए यह जाए तो दीदी अभी छिल्रे लसन इस पर डालने के लिए और जीजू बना रहे हास सेखने के लिए रात को रात को ठंजी है ने बना सकते है थंडी है ना तो इसलिए तो बहुओ ना चाहिए ना जिसको भी ओडर करना है मेरे जीजू बहुत अच्छा चुला बनाते है प्लीज कॉंटैक मे अब सबसे पहले इसको वालना है बूआ है कुखर में डालके इसको बो और लेंगे और इसके तर्की के लिए सिफ च आटा डाला था वो सारा गंद की निकाल देते हैं अब यह अच्छी तरीके से जब तक नहीं पकते इसको ऐसे ही पकाते रहना है पर मेरी बुआ जल्दी के लिए इस पर एक सीटी लगा देगी कुकर में तो बन जाएगी है न अब डाली बुआ नमक यह सबजी है यह जो सागे वो हमारे घर पे नहीं बनते क्योंकि जब से मेरी दादा जी थे तब भी नहीं बनाते थे तो वहीं परमपरा चलते आ रहे कि यह हमारे घर पे बनता ही नहीं है तो बुआ के घर पे बन रही है तो मैंने सोचा कि आप सब को इसका रेसिपी बता और मैं क्योंकि अब मैं घर जा रही हूँ तो मैं जब भूआ मुझे थोड़ी भेज देगी घर पे तो मैं तब आप लोग को पूरा दिखाऊंगी कि यह बन होगी कैसे और मेरा जीजु का भी काम कम्प्रिट होने वाला है अभी आयो थोड़ी देर बड़ी की घर पे तो आत बड़ी ने दो तीन दिन पहले मंदू मखी का वह मतब हनी भी निकाला है तो मैं वही लेने के लिए आयू हूँ शहद लेने के लिए आयू हूँ और यह बिल्कुल प्योर शहद है और यहां पर चोट ऐसा ग्रीन हाउस बना रखा है और उसके अंदर में बहुत सारे फूल है घर पर बहुत प्यारा लग रहा है और यह सब सेल के लिए है बड़ी सेल भी करते हैं और यहां पर यलो कलर कारकेट है यह तो बहुत ही सुन्दर लग रहा है और यहां पर बड़ी ने ऐसे नांगलों में सिलाम इसको बोलती है सिलाम और यह फिलिंगे इन सब की चटनी बनाई जाती है और साथ में इसकूस काटके सुखाया हुआ है और यहां से गाउं का व्यू इतना अच्छा दिखता है जो सिस्नों की सब्जी है वो बनने के बाद ऐसा होता है तो इसको ऐसी ही चावल के साथ खाते हैं तो मैं आगे हो अब अपनी बारी में क्योंकि सुबह से है ही मम्मी पहले तो फूल का काम कर रही थी फिर थोड़ा पतब घर का काम करके दुकान जाके फिर से मम्मी आ गये बारी में मैं इतना एक महिने नहीं थी तो यहां पे क्या क्या हुआ है वह भी और इस बाराना कोई भी सब्जी अच्छे से नहीं हुआ है हमारे बारे में पता नहीं क्यूंगly और फिर से मम्मी सुबे से ही सी लगी हुई है और मम्मी ने अब फिशिक है ब्रोकली और क्योंकि ही मम्मी लेक्छा आई थी तो मम्मी ने ही और यहां पर है आलू और यह फूल गोबी और यह पूरा इसमें भी आदा पोग्चे है और अदा पता नहीं कौन से सब्जे मुझे इतने नहीं पता अली और यहां पर यह चेरी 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 जो मेरा ममी का काम ही खतम नहीं होता इतना काम करती रहती है दिन भर मम्य अभी साथ साथ में पानी भी डाल रही है और साथ साथ में सब्जी भी उगा रही है और हमारा यहां का वैदर हो रखा है बहुती ठंडी ठंडी हवा चल रही है और यहां पर सारे बच्चे राकेट खेल रहे हैं और इनकी हो चुकी है यह पूरा रोड प्लेन कर रहे हैं और यह है हमारी दुकान और आभी काम इसी हमारी दुकान की ही सामने में पर हो रही है प्लेजी बबई तो अभी मैं आई हूं दुकान पर क्योंकि यहां पर आई है मेरी मौसी और भाबी जो कि कल मम्मी जा रही है दिली तो इसलिए कुछ समान भीज नहीं उनको और दुकान पर पापा ने जला रखा है आग क्योंकि होगी बहुत ज़्यदर ठंड और मौसी बगेरा ले रही है समान मम्मी दे रही है ये मेरी मौसी आई भाबी